हेलो दोस्तों, आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ Emporio gold. Emporio gold polish जो मैंने एक कार्विन के छत पे की है और बहुत ही खूबसूरत ये छत दिखाई दे रही थी। ये छत पूरा स्ट्रक्चर है जो पूरा कार्विन किया हुआ है, उसी के ऊपर ये टक, ये छत रख जाएगा। तो मैंने ये जो पॉलिश की है, इसको करने का तरीका बहुत ही आसान है और बहुत इजी है। जो आप देखेंगे तो आपको भी बहुत जानकारी इसमें मालूम होगी। तो दोस्तों, ऐसे ये पॉलिश मैंने कैसे की है, किस तरीका इस पर पाउडर लगाया है, कैसे इसकी घिसाई की है, जो कि बहुत बारीक है इसमें डिज़ाइन, लेकिन फिर भी इसकी घिसाई मैंने बहुत ही आसानी से मशीन द्वारा की है। तो दोस्तों आप देखिए, आगे मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे मैंने इसकी डिज़ाइनों को घिसाई किया है। पहले तो हमने हाथ से घिसाई शुरू किया, क्योंकि हाथ भी हर जगह मशीन काम नहीं आता है, प्लेन चीज़ है, तो उसके लिए हमने गोल सैंडर मशीन लिया। फिर ये मैंने इनको कंपनी का मिनी ग्राइंडर मंगवाया। जो मिनी ग्राइंडर मैंने मंगवाया तो मैंने पहली बार ही मंगवाया था। वैसे तो इसको कारपेंटर लोग इस्तेमाल करते हैं और जो मंदिरों में नक्शी का काम घिसाई करते हैं वो लोग इस्तेमाल करते हैं, लेकिन मैंने भी यूट्यूब में वीडियो देख के ही मंगवाया था, लेकिन ये हमारे बहुत काम आया। तो आप भी मंगवा सकते हैं, अगर पॉलिश में कहीं नक्शी है तो आप इससे घिसाई करोगे बहुत जल्दी हो, हो, हो जाती है। तो देखिए दोस्तों कितना फटाफट इसमें सब जो सीएनसी कटिंग होके आता है लकड़ी, तो वो लकड़ी बहुत ही रफ रहता है और इससे घिसाई करने पे आप बहुत जल्दी उसको फिनिशिंग कर देंगे। ये हमको जिस तरह की पॉलिश करनी है वो हम सैंपल बता रहे हैं। तो पहले मैंने सैंपल बनाया, दो लकड़ी के टुकड़ों पे दो अलग-अलग, थोड़े लाइट और थोड़े डार्क कलर के। तो सैंपल बना के मैं आपको दिखा रहा हूँ। मैंने ग्राहक को भी दिखाया, ग्राहक ने जो सेट पास किया फिर मैंने उस पर अप्लाई किया। तो पाउडर जो मैं इस्तेमाल करता हूँ वो एनामिल पेंट करता हूँ। एनामिल में जैसे आप देख रहे हैं ये एक ब्राउन है जो बर्जर कंपनी का है और एक गोल्डन ब्राउन है जो एशियन कंपनी का है। तो आप भी इस तरह का कलर, और ये ब्लैक भी है, इससे भी आप पाउडर बना के लगा सकते हैं। मिट्टी वाला पाउडर लगाने के बाद में आपको उसको सफाई करने में और पोंछने में बहुत टाइम लगता है। और ये पाउडर है, आप पतला करके लगा दो। मैंने इसमें तारपिटन भी मिलाया है, तारपिटन इसमें ज़्यादा मिलाना पड़ता है।
और फिर अच्छे कॉटन कपड़े से आप इसको साफ़ कर दो। आपको जो कलर चाहिए वो कलर बहुत ही अच्छा इस पर आता है। किसी भी लकड़ी पे आप लगा सकते हो। तो मैंने भी ग्राहक को ये सैंपल बना के दिखाया दो अलग अलग कलर का। लकड़ी तो इसमें सागवान की है, लेकिन सागवान की लकड़ी को भी थोड़ा डार्क कलर करना है। हमको इस तरह का के करने के लिए कहा गया था, तो हमने सैंपल बना के दिखाया। आप भी देखिए, ये सैंपल मैं बना रहा हूँ, कैसा लग रहा है। तो दोस्तों देखो, मैंने ये कपड़े से साफ़ किया, अब इसकी पूरी नसें दिख रही है और साफ़ करने में बहुत इजी है। तो आप वैसे तो वुड स्टेनर भी इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन ये कलर करने से भी आपको काम अच्छा ही होगा, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, क्योंकि एनामिल जो है वो पूरा निकल जाता है, खाली उसका कलर ही रहता है। और हमने उसी स्ट्रक्चर के जो अलग अलग पार्ट हैं, वो पार्ट पे हमने पाउडर लगाना चालू कर दिया है, जो कि आप देख रहे हो कि बहुत ही खूबसूरत टोन इसमें दिखाई दे रहा है। और ये बहुत बारीक डिज़ाइन है, इसीलिए हम इसको थोड़ा तीन तीन चार चार आदमी करके लगा रहे हैं, क्योंकि इसमें लगाने में बहुत ही टाइम लगता है। अगर अगर मिट्टी वाला पाउडर होता तो तो ये बहुत ही टाइम लगता, आप परेशान हो जाओगे मिट्टी वाला पाउडर लगाने से। जो चौक मिट्टी में बनाते हैं, चौक लेके और राव सेना, ब्रांड सेना और तुर्की अंबर मिला के बनाते हैं, वो पाउडर लगाने के बाद में सफाई करने में बहुत ही दिक्कत होती है। और आप ये जो ये जो पाउडर है, ये लगाने में भी बहुत आसान है। और आप अगर इसका रेशियो याद रखोगे कि आपको कितना लाइट और कितना डार्क बनाना है, तो आप जैसे एक लीटर ब्राउन ऑयल पेंट लेते हो, उसमें 25 ग्राम या 50 ग्राम ब्लैक डालते हो, फिर उसमें तारपेटन एक लीटर या दो लीटर, आप जो भी बनाओगे वो आपको अगर याद रखोगे तो दोबारा वही चीज़ बनाने में बहुत ही आसान होगा। तो ये मैं एम्पोरियो गोल्ड सीलर लगाने जा रहा हूँ, जो कि मैंने बहुत से पार्ट हैं, इसीलिए हर पार्ट का तो वीडियो नहीं बना सकता हूँ, इसीलिए मैंने जो पार्ट अभी लगा रहा हूँ उसका मैंने वीडियो बनाया है। उसके ऊपर हमने पहले एक कोट एपॉक्सी का लगा दिया था, और एपॉक्सी लगाने के बाद में जो एम्पोरियो गोल्ड की ही एपॉक्सी आती है, लगाने के बाद में फिर मैं ये एक कोट सीलर का लगाने जा रहा हूँ। अब जितने भी पार्ट हैं उसको सीलर हम अप्लाई कर देंगे।
अप्लाई करने के बाद में वो सूखेगा। मिनिमम कम से कम 24 घंटा सूखना चाहिए, उससे ज़्यादा भी सूखेगा तो अच्छा रहेगा, लेकिन अगर 24 घंटा सूखता है तो फिर आप उसको फिर सेंडिंग कर सकते हैं। और सेंडिंग करने के लिए आप 220 नंबर पेपर या 150 नंबर भी कर सकते हैं, लेकिन 150 नंबर करने के बाद में 220 नंबर पेपर मारें। तो मैंने ये पहले सब पे एक कोट सीलर लगा दिया। इसके जितने भी पार्ट हैं, इसके खंभे हैं, पिलर, और ये बहुत से चीज़ उसके अलग-अलग पार्ट है, छत है, जो छत मैंने आपको दिखाई थी, तो सबको आगे पीछे हम सीलर लगा के रख देंगे। अब सीलर लगाने के बाद में ये उसका जो छत वाला है वो छत का पीछे का भाग है जो ऊपर रहेगा, तो वो सब पे एक कोट सीलर हमने लगाना चालू कर दिया है। सीलर लगाने के बाद हम इस पे जो इसकी खड्डे वड्डे होंगे वो खड्डों को भर देंगे। खड्डा भरने के लिए मैं इस्तेमाल करता हूँ एक्रेलिक पुट्टी, किसी भी कंपनी की हो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। एक्रेलिक पुट्टी में अपना तुर्की अंबर पाउडर, रावसेना पाउडर, जो आप अपने हिसाब से जो भी लकड़ी है वो मैचिंग करके बना सकते हैं। और इसको पहले कोट के बाद ही भरें, क्योंकि पहले कोट के बाद आप जब पुट्टी भर देंगे उसके हर खड्डों में, तो उसके ऊपर जो सीलर आएगा तो सीलर ये पूरी जो लापी है ये मजबूत हो जाएगी नीचे। तो इससे कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा कि आप ज़्यादा मजबूत वाली पुट्टी भरो या ये कमज़ोर रहेगी, ये कभी निकलेगी नहीं, क्योंकि इसके ऊपर सीलर का पूरा कोट लगा होगा। तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि बहुत से लोग बोलते हैं ये मजबूत वाली पुट्टी ये भरो ये भरो, लेकिन अगर इसके ऊपर आप सीलर लगा दोगे तो ये पूरी पुट्टी नीचे रह जाएगी और उसके ऊपर सीलर का कोट रहेगा, तो ये पूरा मजबूत रहेगा और निकलेगा कभी नहीं, कोई भी खड्डा निकलेगा नहीं। और पुट्टी भरने के लिए एक चीज़ याद रखना चाहिए, पुट्टी सिंगल कोट भर के और कम से कम 4-5 घंटे के बाद सभी खड्डों को दोबारा से पुट्टी भर दें, तो वो चीज़ फिर कभी बैठेगी नहीं, जो उस खड्डे का लेवल है वो बराबर रहेगा। ये हमने सीलर को अब घिसाई करना चालू कर दिया है। ये इसके बहुत से पार्ट ऐसे हैं कि हाथ से घिसाई होती ही नहीं है।
ये जो खंभे दिख रहे हैं, इसको हम पेपर से घिस रहे हैं और एक ये जो भाई घिस रहा है, ये बर्तन मांजने वाला काथा आता है, जो एकदम तार के जैसा बारीक आता है, उसी से घिसाई इसमें बहुत सी चीज़ कर रहे हैं। आप भी इस्तेमाल कर सकते हो नक्शी में घिसाई करने के लिए, बहुत जल्दी उससे काम होता है। बारीक बारीक चीज़ों को घिसाई करने में बहुत ही आसानी रहती है। और हमने फिर घिसाई करने के बाद सभी पार्ट को ये डबल कोट सिलर मारना चालू कर दिया है। अब डबल कोट सिलर मारने के बाद दोस्तों इसमें एक चीज़ आपको ध्यान रखना होगा कि जो हम दोबारा घिसाई करेंगे इसका फाइनल घिसाई, तो फाइनल घिसाई करने के बाद आप इस पर एक कोट जो पाउडर फर्स्ट टाइम हमने लगाया था वही पाउडर इस पर दोबारा एक बार अप्लाई करें। दोबारा अप्लाई करोगे तो उससे क्या होगा, जो लकड़ी का टोन है वो एकदम एक बराबर हो जाएगा, कहीं पे आपको लाइट या डार्क कोई चीज़ दिखाई नहीं देगी। आपका काम देखने में पूरा एक जैसा दिखेगा। जो आप बाद में ब्रश लेके, पीछे लेके और उसको सब शेड मिलाते हो, वो सब नहीं मिलाना पड़ेगा। तो आप जब लास्ट में इसको फाइनल करने के पहले वही पाउडर सभी जगह लगा के और उसको बराबर से साफ़ कर दें और साफ़ करने के बाद में वो सूख जाए, फिर उसको 600 नंबर पेपर से फिर से थोड़ा सा पेपर मार लें, फिर फाइनल मारें। जैसे हमने ये फिर से सेकंड कोट घिसाई चालू कर दिया है सभी चीज़ का। अब सेकंड कोट जब सब चीज़ हम घिस लेंगे तो फिर इसको सभी जगह पाउडर फिर से अप्लाई करेंगे। ये थोड़े बहुत पार्ट रह गए थे तो उसको हमने बाद में बीच में ले लिया है, क्योंकि सभी पार्ट साथ में तैयार हो जाएं, इसीलिए सबको एक जैसा रेडी कर रहे हैं। फिर हम एक ही साथ सबको फाइनल मारेंगे। ये डबल कोट घिसाई हो रहा है, ऐसे बहुत से उसमें पिलर है डिज़ाइन वाले। तो दोस्तों मेरे ऐसे ही वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पॉलिश के बारे में किसी भी टाइप की पॉलिश हो उसके बारे में कोई भी जानकारी आपको चाहिए तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, कमेंट भी कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर है, आप मुझे कॉल भी कर सकते हैं।
तो हमने ये सेकंड कोट अभी उसको पाउडर लगा रहे हैं। ये देखिए, ये वही पाउडर है जो मैं आपसे अभी बात कर रहा था। ये हम घिसाई करने के बाद में सब जगह लगा के और साफ़ कर लेंगे और पूरा लकड़ी को देख लेंगे कि कहीं पे कोई लाइट डार्क कोई कुछ दिख तो नहीं रहा है। और जब सब जगह बराबर दिखेगा फिर हम उसको फाइनल मारना चालू करेंगे। तो अभी हम ये फाइनल की तैयारी कर रहे हैं और ये फाइनल हम मार रहे हैं। तो दोस्तों, मेरी ये वीडियो आपको कैसी लगी है आप कमेंट करके बताएँ, और पसंद आया हो तो लाइक करें, और ना पसंद आया हो तो डिसलाइक भी कर सकते हैं, आपकी मर्ज़ी। और अगर पसंद आया है, मेरी जानकारी आपको अच्छी लगी है, तो आप मेरे वीडियो को शेयर करें अपने दोस्तों तक, किसी के काम आएगा पॉलिश के बारे में। और ये पॉलिश करने में बहुत ही इजी है, बहुत ही आसान है। अब ये जो छत में मार रहा हूँ, ये छत बहुत ही बड़ी थी। ये ग्यारह बाई ग्यारह की छत है, ग्यारह बाई ग्यारह या बारह बाई बारह की। अब इतनी बड़ी छत एक साथ नहीं मार सकते हैं, तो आप बहुत से चीज़ों को मारने में ध्यान रखें कि बहुत बड़ी चीज़ हो तो एक साथ ना मारें, बल्कि आधी चीज़ कवर कर लें और आधी कवर करके मार के फिर इसको कवर करें और उसको मारें। और मारने में एक चीज़ ध्यान रखें, जो गन आप चलाते हैं वो गन नौ दस इंच से ज़्यादा दूर ना रखें। अगर नज़दीक रखोगे और तो चलेगा, लेकिन ज़्यादा दूर ना रखें। ज़्यादा दूर रखने से क्या होता है, जो गन का जो मटेरियल होता है वो ज़्यादा दूर से मारने में वो नज़दीक जाके थोड़ा सूख जाता है और फिर उसमें रफ़ हो जाता है। तो आप जो मारोगे तो बोलोगे कि यार बहुत सी जगह पे ऐसा हाथ लगाओ तो रफ़ दिखता है। तो इसके लिए यही प्रॉब्लम आता है कि आप बहुत अगर दूर से हाथ चलाओगे तो प्रॉब्लम आएगा कि जो फिनिशिंग है वो फिनिशिंग बराबर आपकी नहीं आएगी। उसमें आपको हाथ लगाने पे उसमें डस्ट दिखाई देगी, फिर आपको उसको बफिंग करना पड़ेगा। और अगर आप छः से सात इंच, आठ इंच, नौ इंच अगर हाथ आप दूर रख के मारोगे तो जो मटेरियल है वो उसके ऊपर जाके बराबर लगेगा और उसकी जो फिनिशिंग है वो एकदम स्मूथ फिनिशिंग आएगी। तो दोस्तों, मैंने ये सभी पार्ट को तैयार कर दिया है और देखिए आप, ये फाइनल हो चुका है हमारी छत और सभी पार्ट फाइनल हो चुके हैं। लेकिन मैं पूरी वीडियो आपको इतना लंबा नहीं बता सकता हूँ क्योंकि बहुत वीडियो लंबी हो जाएगी। तो मैंने ये जो छत तैयार की है इसी की वीडियो आपको दिखा रहा हूँ। तो दोस्तों, कैसी लगी मेरी वीडियो?
देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।